ये वाली स्टोरी और मेटाफोर समझने और सुनने के बाद आपको बहुत हंसी भी आएगी और बहुत लॉजिक भी लगेगा और बहुत अच्छा भी लगेगा। सो, एक बार एक लड़की यानी कि मैं बहुत साल पहले जब पैदा हुई पैदा होने के बाद जो दुनिया है वो बहुत ही प्यारी लगने लगी। बहुत ही साफ़ सी दुनिया चमकती हुई नए नए रंग बहुत ही अच्छा लगने लगा। अचानक से पाँच से छः साल की एज में मुझे लगा कि चीज़ें जो हैं वो सही से नज़र नहीं आ रही हैं। कुछ तो धुंधला है कुछ रंग है जो सही से नहीं समझ आ रहे हैं या क्या प्रॉब्लम है पता नहीं। सर भी दर्द होने लगा और अब तो स्कूल की पढ़ाई भी स्टार्ट हो चुकी थी। तो सॉल्यूशन लेने के लिए हम जिसके पास जाते हैं, सॉल्यूशन लेने के लिए हम गए डॉक्टर के पास और डॉक्टर ने तो सीधा सीधा बोल दिया कि आपकी जो आइज़ है उसकी पावर जो है वो इंक्रीज़ हो रही है, इसलिए आपको अपने स्पेक्स को लगाना पड़ेगा। यानी कि you have to wear a specs, glasses आपको यूज़ करने पड़ेंगे। ठीक है, सो मुझे ज़िंदगी जो है उसको सही और साफ ढंग से देखना पसंद है, मुझे अपने आसपास जो चीज़ें हैं वो क्लियरली देखना पसंद है, मुझे सब कुछ क्लियरली समझ आना चाहिए अपनी ज़िंदगी के बारे में और अपने आसपास क्या हो रहा है वो भी, इसलिए मैंने स्पेक्स लगा लिया। लेकिन जैसे ही हम सोचते हैं कि प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होने वाली है, वहाँ पर एक नई प्रॉब्लम आ जाती है। कुछ दो साल बीते ही थे, पढ़ाई और ज़्यादा स्टार्ट करी, शायद पावर और इंक्रीज़ हो गई। यहाँ पावर इंक्रीज़ हो रही थी, डॉक्टर ने जो स्पेक्स की पावर है वो भी इंक्रीज़ कर दी, यानी कि जो ग्लासेस का वेट था वो भी इंक्रीज़ कर दिया। ये फिर से दो साल बाद हुआ और ऐसा करते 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 ये शायद फिफ्थ या सिक्स ग्लास है पावर, जिसे मैं बोलूँगी कि मेरा चेंज हुआ है अभी तक ऑब्वियसली। एंड इमेजिन करिए कि ये जो पावर है, जो आइज़ की जो प्रॉब्लम है, ये जो बढ़ रही है, ये एक्चुअल life की कोई प्रॉब्लम है। इमेजिन करिए ऐसा फॉर अ सेकेंड, या आपकी या मेरी life की प्रॉब्लम है। सो, चीज़ों को इतना क्लियरली समझना, प्रॉब्लम आने पर उस पर ऐसा एक रिएक्शन देना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पर प्रॉब्लम बढ़ रही है, क्या मैंने ज़िंदगी को और दुनिया को ढंग से देखना बंद किया? मैंने कॉम्प्रोमाइज़ किया? मैंने नहीं कॉम्प्रोमाइज़ किया। मुझे दुनिया को बहुत ढंग से देखना ज़रूरी है, मेरे लिए दुनिया को साफ़ तरह से समझना ज़रूरी है। यहाँ पर एक मेटाफोर है जिसका मैं यूज़ कर रही हूँ, सो उसके लिए मैंने स्पेक्स को भी साथ साथ चेंज किया है। सेम हमारी ज़िंदगी का भी हाल है, जैसे जैसे प्रॉब्लम्स बढ़ती जाती हैं वैसे वैसे हमें सॉल्यूशंस भी उतना ही ज़्यादा बड़ा, उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशन लेकर उसके सामने आना पड़ता है। यहाँ पावर बढ़ रही थी, यहाँ मेरे स्पेक्स का जो नंबर है वो बढ़ रहा था, एंड ये करते करते फाइनली मुझे अभी लगता है कि शायद ये स्टेबल हुआ है, but I am very sure that after some years again this same problem will be there. अब तो स्पेक्स भी लगा लिया है तो क्या life में प्रॉब्लम नहीं आएगी? आ सकती है। अब मैं स्पेक्स लगा कर बाहर गई और अचानक से बहुत तेज़ बारिश हुई। अब बारिश होने की वजह से स्पेक्स भी है, आंखें भी हैं, लेकिन दिखता भी कम है, तो बारिश की जो बूंदें हैं वो इस ग्लास पर गिर गई। अब मुझे फिर से दिखना धुंधला शुरू हो गया, क्योंकि ये तो प्रॉब्लम है, ये तो नेचुरल प्रॉब्लम है।
क्या मैंने दुनिया को सही से देखना बंद किया? नहीं, मैंने अपने घर से एक अम्ब्रेला लिया, ग्लासेस को साफ़ किया और अब मैंने बिना अम्ब्रेला के घर से बाहर जाना बंद कर दिया, बिकॉज़ मुझे दुनिया को साफ़ तरह से देखना बहुत अच्छा लगता है। यही इमेजिनेशन आपको अपनी life में लेकर आनी है। भूल जाइए स्पेक्स को, पावर को, इस लॉजिक पर ध्यान दीजिए कि क्या आपको अपने बारे में, अपनी ज़िंदगी के बारे में क्लियरली पता है कि आप कहाँ जा रहे हैं, आपकी life का गोल क्या है, आपकी life का पर्पस क्या है, आप कर क्या रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, आप कुछ अचीव करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, आप एक्चुअली में अपने आप को फिफ्टीज़ में, सिक्सटीज़ में कहाँ देखते हैं, क्या आपका सेविंग प्लान है, कुछ चीज़ें हैं जो क्लियरली आप अपने बारे में देख पा रहे हैं। अगर आपको कुछ भी चीज़ क्लियरली नहीं नज़र आती है तो आपको भी किसी डॉक्टर के पास जाना चाहिए और एक स्पेक्स का यूज़ करना चाहिए, यानी कि एक सॉल्यूशन का यूज़ करना चाहिए और उस सॉल्यूशन को उतने ही स्ट्रांगली आपको यूज़ करना है जितना स्ट्रांग उस पावर का या फिर उस प्रॉब्लम का जो इफ़ेक्ट है वो है। सो, जितनी ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है उतना बड़ा स्पेक्स यानी कि उतना बड़ा सॉल्यूशन आपको उसके सामने रखना होगा। Uh, this is the only point and a very short uh, and crisp logic which you can apply in your personal life also कि जैसे जैसे पावर बढ़ेगी वैसे वैसे स्पेक्स का नंबर तो हमें चेंज करना ही पड़ेगा, वरना ये जो धुंधली दुनिया है इसे देखने में uh, कुछ खास दिलचस्पी मुझे नहीं है। आई होप आज के बाद आप भी अपनी ज़िंदगी को बहुत ही क्लियरली विजुलाइज करना चाहेंगे, बहुत ही क्लियरली देखना चाहेंगे कि आपकी life का मिशन क्या है, आपकी life का विजन क्या है, आप कहाँ जा रहे हैं। अगर आपको कुछ भी चीज़ ज़रा भी धुंधली सी नज़र आती है, कुछ भी चीज़ आपको लॉजिक नहीं देती आपकी life में, कुछ भी चीज़ आपको क्लियरली नहीं पता है, तो उसे जानने की कोशिश कीजिए। देखिए कि क्या है जो अभी भी करना बाकी है, कोई सर्टिफिकेशन, कोई एजुकेशन, कोई एजुकेशन, कोई क्वालिफिकेशन, कोई ऐसा टैलेंट है जो आपको आता है लेकिन आपने उसको यूज़ नहीं किया है, किसी से मिलना है, कोई मेंटर चाहिए, किसी से कुछ समझना है, देखिए वो क्या सॉल्यूशन है जो आपको हर प्रॉब्लम से लड़ने का रास्ता दिखाता है। And obviously God is always there to bless you, but भगवान भी उन्हीं की मदद करता है जो अपनी मदद खुद करना चाहते हैं। सो, अपनी मदद करिए और बहुत सारी ब्लेसिंग्स जो है वो भगवान से मांगिए, वो ज़रूर ज़रूर आपकी हेल्प करते हैं। Thank you so much.